Guys, welcome to my YouTube channel Namaste History. आज हम पढ़ने जा रहे हैं Resource and Development का Resource and Development का पार्ट नंबर सिक्स। इससे पहले मैंने इसकी पांच वीडियोस अपलोड कर दी हैं, तो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको पांचों वीडियोस इसकी मिल जाएंगी। तो चलिए देखते हैं Resource and Development में आज हम क्या पढ़ेंगे। अब यहाँ पे जैसा कि आप इस स्ट्रक्चर को देख रहे हैं, तो आज हम पढ़ने वाले हैं Soil. इससे पहले मैंने लैंड एज ए Resource पढ़ लिया है, अब Soil as a Resource पढ़ेंगे। तो आप स्क्रीन पे ये देख रहे हो, तो यहाँ आप देखो, अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे बेसिकली ये आपकी जो टॉप लेयर है इसे हम बोलते हैं ह्यूमस। टॉप Soil की सबसे ऊपर ऊपर वाली लेयर है उसे ह्यूमस बोलते हैं, फिर सब Soil होती है, फिर वेदर्ड रॉक होती है, फिर नीचे सबसे नीचे बेड रॉक होती है। ठीक है, तो किस तरीके से Soil का फॉर्मेशन होता है, कैसी कैसी लेयर्स होती हैं Soil में, वो हम यहाँ पे देख रहे हैं। अब हमारा चैप्टर जो शुरू होता है वो यहीं से शुरू होता है, Soil as a Resource. तो हम देख रहे हैं Soil is the most important renewable natural resource. Renewable natural resource क्यों इसे बोलते हैं? क्योंकि देखो दो तरीके से रीन्यूएबल नेचुरल Resource से बोला जाता है कि पहला पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट पे अगर हम डिस्कस करेंगे ना, जैसे कि आप देखते हो गंगा का फ्लड प्लेन है, गंगा में बाढ़ आ गई या फिर गंगा यहाँ से निकल रही है, उस एरिया में मान लो गंगा का ये फ्लो है, ठीक है, गंगा यहाँ फ्लो करती है और ये इसका बेड है, मतलब यहीं तक जाएगी है। लेकिन अब क्या हुआ, गंगा अपने बेड को बढ़ा लेती है क्योंकि पानी आ गया, एक्सेस पानी आ गया, तो अपने साथ ही क्या करती है, सेडिमेंट्स भी लेके आती है। तो सेडिमेंट्स यहाँ यहाँ भी जमा होने लगते हैं, यहाँ यहाँ भी जमा होने लगते हैं। तो ये इसे क्या बोलते हैं कि सेडिमेंट्स, यही से Soil बनती है। तो यहाँ पे ये जो सेडिमेंट्स बने, ठीक है, तो इसी तरीके से ये प्रोसेस रिन्यू होता रहता है बार बार। दूसरा पॉइंट हम क्या बोल सकते हैं, लावा का पॉइंट आप बोल सकते हो कि भाई लावा जो होता है धरती में से निकलता है, फिर सॉलिडिफाई होता है, ठंडा पड़ जाता है, फिर उसके टुकड़े हो जाते हैं, तो उससे भी क्या होता है कि हमारी Soil बनती रहती है। तो इसी हम बोलते हैं कि रीन्यूएबल नेचुरल Resources है, क्योंकि तो सेडिमेंट्स आ रहे हैं गंगा फ्लड प्लेन से, प्लस क्या कह रहे हैं कि आप जो है लावा ऊपर की तरफ आ रहा है तो लावा ठंडा होता है, ठंडा होने के बाद वो जम जाता है, जमने के बाद वो या तो पहाड़ का रूप ले लेता है, फिर पहाड़ के रूप लेने के बाद उसके छोटे छोटे टुकड़े होते हैं किसी भी वेदरिंग एक्टिविटी से, तो उस कंडीशन में से क्या बोलते हैं, रीन्यूएबल नेचुरल Resource. समझ में आ गया। It is a medium of plant growth, सभी को पता है, and support different type of living organism on the earth. ठीक है, it takes millions of years, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है भैया, कई सालों लग जाते हैं एक चौरासी सेंटीमीटर ऑफ Soil बनाने में, कई सालों बीत जाते हैं।
Various forces of nature such as change in temperature, temperature के बदलाव में, रनिंग वाटर से क्या होता है, इरोजन होता है, विंड एंड ग्लेशियर्स के एटीट्यूड से जैसे कि सैंड ड्यून्स बनते हैं, एक्टिविटीज़ ऑफ डिकम्पोजर्स जो होते हैं, वो सब चीज़ें सॉइल्स के फॉर्मेशन में हेल्प करती हैं। जैसे आप अगर पेरेंट रॉक देखते हो, बेड रॉक देखते हो, पेरेंट रॉक से पता चलती है कि भाई सॉइल हमारी किस तरीके की बनेगी, क्लाइमेट फैक्टर्स हैं, वेजिटेशन है, और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो हमारे Soil फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। ठीक है, जैसे various forces of nature such as, आप, आप देखो रनिंग वाटर है, विंड है, ग्लेशियर है, डिकम्पोजिशन एक्टिविटीज़ हैं, वही सारे पॉइंट रिपीट हो रहे हैं कि कैसे हमारी Soil का फॉर्मेशन होता है। तो इसमें हम देख रहे हो कि मैंने पॉइंट इसलिए दो बार जानबूझ के लिखा है जिससे आप लोगों को याद हो जाए। अगर कुछ लोग होते हैं ना कि फर्स्ट पॉइंट याद कर लिया, सेकंड कर लिया, थर्ड नहीं कर लिया, कुछ सेकंड थर्ड कर लो, तो कोशिश करो सेकंड थर्ड पॉइंट याद करने की, तो ज़्यादा अच्छा है कि पेरेंट रॉक और bed rock, climate, vegetation, other forms of life and time are important factor in the formation of soil such as temperature, running water, wind, glacier activity, decomposers. या फर्स्ट सेकंड या सेकंड थर्ड, तो आसानी से याद हो जाएगा। ठीक है, समझ में आया। अब देखो सॉल्ट, हमारे जो Soil होती है उसमें कई सारे केमिकल और ऑर्गेनिक चेंजेस भी होते हैं, वो उससे भी हमारी Soil की फर्टिलिटी पता चलती है। जैसे कि Soil में सॉल्ट है, कई तरीके के सॉल्ट होते हैं, नाइट्रेट्स होते हैं, तो उससे पता पड़ता है कि हमारी Soil कितनी फर्टाइल है। ठीक है, ऐसी मैंने फिर ऑर्गेनिक है, ह्यूमस कितना है, इनऑर्गेनिक मटेरियल्स कितने हैं उसके अंदर, दिखता नहीं है लेकिन सब कुछ उसके अंदर होता है। तो Soil का फॉर्मेशन देखिए आप कि कितनी, आ, अजीब तरीके से होता है और कितनी मेहनत लगती है। स्टडी ऑफ Soil को हम क्या बोलते हैं, पीडोलॉजी बोलते हैं। Again a very important for NTSE कि स्टडी ऑफ Soil क्या बोली जाती है, पीडोलॉजी। स्टडी ऑफ Soil को क्या बोलते हैं, पीडोलॉजी। यहाँ पे आप देख रहे हो बेसिकली ये एक मेजर Soil टाइप का मैप है कि कौन-कौन सी हमारी मेजर सॉइल्स हैं। जिसमें पहले आपको अलूवियल Soil है, ये सबसे ज़्यादा पाई जाती है। आप ये याद रखेंगे कि अलूवियल Soil है, अलूवियल Soil के बाद हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा पाई जाती है रेड Soil, देन पाई जाती है black Soil। A R B का लॉजिक याद रखना है। एलुवियल Soil फर्स्ट नंबर पे है, रेड Soil सेकंड नंबर पे है, थर्ड नंबर पे ब्लैक Soil है। ठीक है, कंफ्यूजन हो जाता है कभी-कभी, तो ये इस चीज़ को याद रखना है। तो अलूवियल Soil आप देख रहे हो, अगर आप मैप में ही देख लो तो ये जो हमने नदर्न प्लेन्स पढ़ा है ना पूरा अपना, उसमें physical feature of India class ninth में, तो उसमें पूरा ये नदर्न प्लेन्स वाला एरिया पूरा अलूवियल Soil से भरा पड़ा है। अलूवियल Soil सबसे ज़्यादा फर्टाइल Soil होती है। क्यों? क्योंकि अलूवियल Soil के आसपास फ्लड प्लेन्स या बाढ़ बहुत ज़्यादा आती है। अब आप देखो कि क्लासिफिकेशन कर रहे हैं हम Soil का, सबसे पहले करते हैं अलूवियल Soil पे। और पहला ही पॉइंट ये लिखा है कि entire northern plains are made up of alluvial Soil. पूरा का पूरा नदर्न प्लेन अलूवियल Soil से भरा पड़ा है। और ये किससे होता है? इंडस, गंगा और ब्रह्मपुत्रा से। ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं। ये जो बेसिकली है ये कहीं कहीं राजस्थान, गुजरात और eastern coastal plain, particular deltas of Mahanadi, Godavari, Krishna and Kaveri.
कभी-कभी competitive exams में क्वेश्चन आता है कि क्या अलूवियल Soil हमारी ईस्टर्न कोस्टल प्लेन पे मिलती है? मतलब कहने का मतलब ये है क्या अलूवियल Soil महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, क्या अलूवियल Soil इन जगहों पे भी मिलती है? तो यस, यहाँ पे भी ये मिलती है, वेरी इंपॉर्टेंट। तो आप नदन देखो इसमें कैसे लिखोगे, एक तो नदन प्लेन्स वाला पूरा एरिया हो गया, नदन प्लेन्स में कौन-कौन सी नदियां बह रही हैं, इंडस, गंगा, ब्रह्मपुत्रा, ठीक। अगर आपको याद ना रहे तो ये आप यहाँ से भी लिख सकते हो, ये कहाँ कहाँ और मिलती है, महानदी, गोदावरी, कृष्णा एंड कावेरी रिवर, ठीक है। तो ये चीज़ें अगर आप याद रखोगे ना तो आपको अच्छे से चीज़ें याद हो जाएंगी। तो पूरा इसको हमें अच्छे से याद करना है और भूलना बिल्कुल भी नहीं है, ठीक। समझ में आ गया ये। अब आगे बढ़ते हैं। अब अगला पॉइंट देखो आप, क्या अगला पॉइंट आ रहा है, the alluvial Soil, the alluvial Soil consist of various proportions of sand, silt and clay, ठीक है। तो यहाँ पे जो इसका प्रपोर्शन है एलुवियल Soil में, वो ये बताता है कि अगर सैंडी Soil है, सैंडी Soil का मतलब क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सैंडी Soil का मतलब क्या होता है कि जहां पे बहुत बड़े-बड़े पार्टिकल्स हमें मिले, बिग पार्टिकल्स, उसे हम क्या बोलते हैं, सैंडी Soil, ठीक है। और अगर बहुत बारीक हमें कंकड़ मिलते हैं, बहुत बारीक हमें पार्टिकल्स मिलते हैं, उसे बोलते हैं क्लेई Soil. उसे हम क्या बोलते हैं, क्लेई Soil, ठीक है। तो सैंड और सैंडी Soil और क्लेई Soil, सिल्ट तो मटेरियल होता है, ठीक है। तो हमारे दो तरह के सॉइल्स होती हैं, सैंडी Soil और क्लेई Soil. तो सैंडी Soil समझ में आया, जहां पे हमारे पार्टिकल्स बहुत बड़े-बड़े हैं, जहां पे पार्टिकल्स छोटे-छोटे हैं वो क्या हो गया, क्लेई Soil हो गया, ठीक है। और अगर हम बात करें, एक, एक ऑप्शन और आता है कभी-कभी, लोमी Soil क्या होती है, तो mixture of sandy and clay, उसे हम बोलते हैं लोमी Soil. ये बहुत कम लोग को पता होता है टेंथ क्लास में, हम लोग सिर्फ रट लेते हैं सैंडी है क्लेई है। तो ये ध्यान रखना, सैंडी का मतलब जो पार्टिकल्स हैं बहुत बड़े-बड़े हैं। सैंडी में क्या है कि पार्टिकल्स क्या है, बहुत बड़े-बड़े हैं। और क्लेई पा-, क्लेई में क्या है कि पार्टिकल्स बहुत टाइट हैं और बहुत छोटे-छोटे फाइन पार्टिकल हैं, ठीक है। अब अगर आपसे पूछा जाए कि पानी किसमें सबसे ज़्यादा तेजी से बहेगा, अगर हम बात करें परकोलेशन ऑफ वाटर की, तो सैंडी Soil में तेजी से पानी बहेगा या क्लेई Soil में, ठीक है। तो हमें ये याद रखना है कि भाई जो पत्थर बड़े-बड़े हैं तो उसमें से पानी आसानी से निकल जाएगा, तो सैंडी में पानी बहुत तेजी से निकल जाता है, ठीक है, समझ में आएगा। और क्लेई Soil में अगर हम बात करेंगे तो क्लेई Soil में क्या होते हैं, पोर्स बहुत पतले पतले होते हैं, तो वो टाइटली पैक्ड होते हैं, तो उसमें पानी ज़्यादा तेजी से ग्रो, फ्लो नहीं कर पाता और एयर भी उसमें क्या होती है, कम होती है। तो इसीलिए सैंडी Soil थोड़ी अच्छी होती है, क्योंकि सैंडी Soil में आप देखो पानी बहुत तेज़ी से ड्रेन कर जाता है और उसमें हवा हवा भी खूब अच्छी है। लेकिन क्लेई Soil बहुत कॉम्पैक्ट होती है तो उसमें पानी भी अच्छे से ड्रेन नहीं करता और हवा भी अच्छी से नहीं आ पाती। और इन दोनों का मिक्सचर क्या होता है, लोमी Soil, ठीक है, समझ में आ गया ये।
चलिए अब देखो, as we move inlands towards the river valley soil particles appear to be bigger in size. ठीक है, जैसे जैसे आप अगर रिवर वैलीज के आप किनारे की तरफ जाओगे तो आप, आपको Soil पार्टिकल्स बड़े लगेंगे, और अपर साइड पे आप देखोगे तो Soil वहां पे क्या होगे, कोर्स छोटे पार्टिकल्स होते हैं। ठीक है, समझ में आ गया ये। अलूवियल Soil इन दोनों में डिवाइड होती है, भांगर में और खादर में। हम सबको पता है बांगर रीजन कौन सा होता है, जहां पे कम बाढ़ आती है, लेस फर्टाइल जोन। और न्यू अलूवियल खादर रीजन क्या होता है, जहां पे बहुत ज़्यादा, अ, फ्लड प्लेन्स होते हैं, बाढ़ आती है, उसे हम बोलते हैं क्या, खादर, that is new alluvium. ठीक है, तो खादर को याद रखना है, खादर क्या होता है हमारा, न्यू अलूवियम होता है। अलूवियल सॉइल्स हमारी बहुत फर्टाइल होती हैं। These soil contain adequate proportion of potash, phosphoric acid and lime. Potash, phosphoric acid, lime इसमें होता है। Sugar cane, paddy, wheat and other cereal pulses crop सब एलुवियल में ही ग्रो होते हैं। ठीक है, और अगर आपसे कोई पूछे एलुवियल Soil भारत में सबसे ज्यादा है और सबसे कितने परसेंटेज है, तो अप्रोक्सीमेट ये 43% भारत में पाई जाती है। क्लियर हो गया ये। अब आती है ब्लैक Soil। ब्लैक Soil भैया ब्लैक है, ठीक है, अच्छी बात है। अब देखो इस Soil को हम क्या बोलते हैं, रेगर Soil भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसे, रेगर Soil भी बोलते हैं। तो ये हमें याद रखना है कि ब्लैक Soil को क्या बोलते हैं हम, रेगर Soil। कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है कि, कि ब्लैक Soil क्या कहलाती है, तो ऑप्शन आता है ब्लैक कॉटन Soil, ये भी ऑप्शन सही है, या फिर हम उसे क्या बोलते हैं, रेगर Soil। ठीक, और climatic conditions along with the parent rock material the most important factor for the formation of black Soil। भैया कभी हमेशा क्वेश्चन आता है कि कौन सी Soil कॉटन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, तो उसका आंसर आएगा कॉटन, ब्लैक कॉटन Soil। और आपसे अगर पूछा जाए कि कॉटन सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है, तो आप क्या बताओगे? अगर आपसे पूछा जाए कॉटन सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, तो भैया ये वाला जो एरिया है ना, अगर आप इसमें देखो, आप ये देख रहे हो ये वाला एरिया, ये, ये वाला सम पार्ट, ये पूरा जो एरिया है ना, ये पूरा ब्लैक Soil का एरिया है। और ब्लैक Soil में सबसे ज़्यादा क्या होता है, कॉटन। ठीक है, ये हमको याद रखना है कि ब्लैक Soil में सबसे ज़्यादा क्या होता है, कॉटन होता है। तो ये कॉटन के लिए अगर हमसे कोई पूछे भैया कॉटन सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, तो दो ही ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे, that is Maharashtra and Gujarat. क्या क्या दिख रहा है, महाराष्ट्र एंड गुजरात। तो इन्हीं ज-, जगहों पे का होता है। अब महाराष्ट्र और गुजरात में भी कहाँ होता है, अगर याद है तो अच्छी बात है, तो कहाँ पे होता है अगर आप याद करो तो <clears throat> तो ये आपका होता है बेसिकली गुजरात में। तो इस तरीके से याद रहेगा आपको, ये वाला जोन आपको याद रखना है, ये वाला ब्लैक Soil के केस में। तो आपको महाराष्ट्र और गुजरात अगर याद रहेगा तो सब कुछ याद रहेगा। ठीक है, भूलना नहीं है बिल्कुल भी, अच्छे से याद रहेंगी चीज़ें, ठीक, वेरी गुड। अब देखो आगे चलते हैं और देखते हैं इसी ब्लैक Soil में कि भैया ये कॉटन Soil है, सभी को पता है, और ये आप एक मिनट, और ये हमारी कहाँ, ये हमारी बेसिकली डेक्कन रीजन में पाई जाती है, अभी मैंने बताया है आपको, spread over north west Deccan plateau, और ये लावा से बनी होती है, सभी को पता है ये बात। देखो महाराष्ट्र, सौराष्ट्र, गुजरात हो गया, मालवा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और कहीं कहीं ये गोदावरी और कृष्णा वैलीज के आसपास भी पाया जाता है। ये जो रीजन है ना, ये आपका यहाँ पे भी पाया जाता है। तो इस तरीके से इसको हमें याद रखना है, भूलना नहीं है, ठीक। तो ब्लैक Soil का कहानी क्लियर हुई आप लोगों को। <clears throat> मोस्टली क्वेश्चन ब्लैक Soil से आ जाते हैं कि भैया एक ही क्वेश्चन आता है आपके इस लेवल पे टेंथ में कि भैया, अ, कि ब्लैक कॉटन Soil कौन सी होती है, तो हमें याद रखना है कॉटन Soil को कौन सी Soil ग्रो करने में हेल्प करती है, तो वो हमें याद रखना है कौन सी, that is black Soil, जो कि भैया बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसका रीजन पूरा समझ में आ गया ना आपको, कहाँ कहाँ है, महाराष्ट्र में है और गुजरात में है। और वैसे अगर लीडिंग प्रोड्यूसर कौन है इसका अगर देखा जाए तो लीडिंग प्रोड्यूसर कॉटन का कौन है, गुजरात है। क्यों है? क्योंकि वहाँ पे सबसे ज़्यादा ब्लैक Soil पाई जाती है। क्लियर हो गया ये? <clears throat> ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और अगला देखते हैं, एक minute. Hmm, the black Soil are made up of extremely fine clay material. Clay material मैंने अभी आपको बताया था क्लेई मटेरियल क्या होता है, जिसमें हमारा जो, अ, पार्टिकल्स होते हैं बहुत टाइटली पैक्ड होते हैं। तो टाइटली पैक्ड होने की वजह से क्या होता है, इसमें आपका जो हवा होती है वो अंदर नहीं जा पाती, पानी भी अच्छे से फ्लो नहीं कर पाता है। इस चक्कर में ये ब्लैक Soil हमारी इसी की बनी होती है, that is clay material की, ठीक। और मॉइस्चर होल्ड ज़्यादा करती है। Black Soil is nutrient rich, contain calcium carbonate, magnesium, potash and lime. अब आप इसमें देखो फॉस्फोरस नहीं है, अगर आप गौर करोगे ना तो इसमें फॉस्फोरस आपको नहीं मिलेगा, ठीक है, समझ में आ गया। देखो इस टाइप के क्वेश्चंस आ जाते हैं कि भैया बताओ कि फॉस्फोरस है इसमें या नहीं है, फिर क्या करोगे, ठीक है। अब देखो इसमें क्वेश्चन आता है कि जब ये Soil गीली होती है, the Soil is sticky when wet and difficult to work on less tilled immediately after the first shower और during the pre monsoon period. तो इस Soil को हम सबसे ज़्यादा कब कल्टीवेशन करते हैं, बारिश हो जाने से पहले ही इसको क्या करते हैं, कल्टीवेट कर लेते हैं। ये हमें याद रखना है, ठीक, भूलना नहीं है बिल्कुल भी। तो ब्लैक Soil I hope आप लोगों को समझ में आई होगी कि ब्लैक Soil में हम क्या-क्या चीज़ें पढ़ रहे हैं। तो मेन आपका यही है कि भैया कैसे ब्लैक Soil में एक तो आपका इसी का पूछा जाता है सबसे ज़्यादा कि भाई ये कॉटन Soil कौन सी कहलाती है, तो हमें याद रखना है वो कौन सी कहलाती है, ब्लैक Soil कहलाती है। रेगर Soil किसे बोलते हैं, तो भी हमें क्या बोलना है, किसे बोलते हैं, ब्लैक Soil को बोलते हैं। अब ब्लैक Soil से अगर आपको पूछे रैंकिंग क्या है इसकी, मतलब इंडिया में कौन से नंबर पे आ रही है ब्लैक Soil, तो हमें क्या बोलना है, ये आपकी थर्ड नंबर पे आ रही है, ठीक, क्लियर हो गया, ये भूलना नहीं है बिल्कुल भी।
ठीक, अब आगे चलते हैं और देखते हैं अगला आपका जो है रेड एंड येलो Soil. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, रेड और येलो Soil. तो भैया रेड और येलो Soil में हमें याद रखना है कि this type of Soil develop on igneous rocks, crystalline igneous rocks in the areas of low rainfall. देखो ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि बताइए लो रेनफॉल में क्या ये क्रॉप ग्रो करेगी आपकी या नहीं करेगी। इस तरीके से हमें याद रखना है इसको, ठीक है। तो अब अगर आप देखो रेड Soil, तो ये हमारी लो रेनफॉल एरिया में होती है, वेरी इंपॉर्टेंट, भूलना नहीं है इसको बिल्कुल भी, ठीक है। और देखो these Soil develop reddish colour due to iron की प्रेजेंस की वजह से रेड होती है ये। और येलो कब होती है? जब इसे हम हाइड्रेटेड फॉर्म या फिर गीली फॉर्म में देखते हैं, तब ये कैसी मिलेगी हमें, हाइड्रेटेड मिलेगी, ठीक है। चलो, फाउंड इन पार्ट्स ऑफ कहाँ कहाँ मिलती है ये? Orissa, Chhattisgarh, southern part of middle Ganga plain along with the Piedmont zone of the Western Ghats. यहाँ पे आपको क्या मिलेगी? रेड और येलो Soil मिलेगी, ठीक, समझ में आ गया ये। और देखो अगर हमें इससे क्वेश्चन यही बनता है कि लो रेनफॉल में होती है क्या रेड एंड, और ये येलो Soil कब होती है? जब ये हाइड्रेटेड फॉर्म में होती है। क्लियर हो गया ये। अब देखो अब जो टॉपिक आ रहा है ना ये थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है, लेटराइट Soil। लेटराइट Soil आपकी बहुत ही जब गीली होती है तो बहुत सॉफ्ट होती है, और जब ये कर्री हो जाती है, जब ये सूख जाती है तो ये बहुत हार्ड हो जाती है। इसमें लीचिंग बहुत ज़्यादा होती है। This Soil is a result of intense leaching. Leaching इसमें बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। और देखो उसके बाद क्या होता है, the laterite Soil develop under tropical and sub tropical climate with the alternate wet and dry seasons. इसमें लीचिंग बहुत ज़्यादा होती है ड्यू टू हैवी रेन। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन बहुत बनता है कि हाई टेम्परेचर और हाई रेनफॉल में कौन सी Soil मिलती है, तो हमेशा आंसर उसका क्या होगा, लेटराइट Soil। हाई टेम्परेचर मैं देखो अलग से पॉइंट ऐड किया है सिक्स नंबर वाला, heavy temperature and heavy rainfall is essential for its formation. अगर हैवी टेम्परेचर और हैवी रेनफॉल नहीं होगी तो लेटराइट Soil का वहां फॉर्मेशन नहीं होगा। तो ये हमें याद रखना है कि हैवी टेम्परेचर और heavy rainfall is essential for its formation. Point number fifth देखेंगे कि यहीं पे सबसे ज़्यादा इसी Soil में चाय और कॉफ़ी की पैदावार सबसे ज़्यादा होती है। ये Soil सपोर्ट करती है deciduous and evergreen forest, but इसमें ह्यूमस कंटेंट नहीं होता, ह्यूमस कंटेंट इसमें नहीं होता है। Very important point, fourth point, humus content इसमें नहीं होता है। एसिडिक होती है, इसका पीएच सिक्स से भी कम होता है। इसमें कोई न्यूट्रिशन नहीं होता है, ये सिर्फ और सिर्फ हैवी रेनफॉल, हैवी टेम्परेचर में मिलती है। टी और कॉफ़ी के लिए ज़रूरत होती है, ह्यूमस कंटेंट इसमें ज़ीरो होता है।
ठीक है। और एक क्वेश्चन हमेशा याद रखेंगे, नाइट्रोजन कंटेंट 90% किसी भी Soil में नहीं होता है, उसके लिए हम नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं। ठीक है, समझ में आ गया, कोई दिक्कत यहाँ तक? बस इसको लेटराइट Soil में हमें यही पॉइंट याद रखना है कि सिक्स पॉइंट जो है ना अपना, heavy temperature and heavy rainfall, और टी और कॉफी किस Soil में ग्रो करते हैं, क्या लेटराइट Soil में ह्यूमस होता है? बिल्कुल नहीं होता है। ठीक है, अब देखो रेड और येलो Soil में हमें क्या याद रखना है कि रेड Soil हमारी बेसिकली कहाँ होती है? <clears throat> लो रेनफॉल जोन में होती है। कहाँ पे होती है? लो रेनफॉल जोन में होती है। ये हमको इस तरीके से याद रखोगे तब याद रहेंगी चीजें, वरना भूल जाओगे। ठीक है, बिल्कुल भी याद नहीं रहेगा। मैं आप लोगों को अभी याद करा दूँगा अपनी इसी क्लास में। ठीक है, तो रेड Soil का समझ में आ गया कि रेड, रेड Soil आपकी लो रेनफॉल में होती है। रेड Soil आपकी कहाँ होती है? लो रेनफॉल में। और रेड Soil हमारी क्या होती है? ये भी एसिडिक होती है। ठीक, तो इतना, और इसमें आयरन की प्रेजेंस से ये रेड होती है, इतना हमें याद रखना है। ठीक है, और देखो अगर मैं एक चीज और बताऊं ना आपको रेड Soil में, तो देखो आप इधर रेड Soil का आप जोन देख रहे हो ना, ये रेड Soil ये आप देख रहे हो, ये सबसे ज्यादा तमिलनाडु में होती है, सबसे ज़्यादा मोस्टली ये तमिलनाडु साइड में पाई जाती है आपकी रेड Soil। इसको याद रखना है कि रेड Soil आपकी तमिलनाडु Soil, तमिलनाडु साइड में पाई जाती है। और उसके बाद हमने क्या पढ़ा था, उसके बाद हमने पढ़ा लेटराइट Soil। लेटराइट Soil हमने क्या पढ़ा, एक ही पॉइंट बार बार पढ़ रहे हैं कि सिक्स पॉइंट इंपॉर्टेंट है, heavy temperature and heavy rainfall. और इसमें लीचिंग बहुत ज़्यादा होती है। लीचिंग का मतलब होता है कि भैया सारे न्यूट्रिएंट्स पानी अपने साथ ले जाते हैं, इसमें कोई भी न्यूट्रिएंट नहीं होता है और इसी वजह से इसमें ह्यूमस कंटेंट ज़ीरो होता है। ठीक है, याद रखना है, इसको भूलना बिल्कुल भी नहीं है। अब देखो लेटराइट के बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे हमें दिखती है एरिड Soil। एरिड Soil का कलर हमेशा पूछा जाता है कहाँ से कहाँ तक है, तो red to brown, red to brown ये वेरी करती रहती है। सैंडी होती है इन टेक्सचर में, सैंडी और क्ले में पहले डिफरेंस बता चुका हूँ। In some area the salt content is very high and common salt is obtained by evaporating the water. ठीक है, इसमें भी ह्यूमस नहीं होता है। The lower horizon of the soil are occupied by kankar because of the increasing calcium content downwards. The kankar layer formation in the bottom horizon restrict the infiltration of the water. ठीक है, तो इसमें कंकड़ मॉड्यूल्स बहुत ज़्यादा होते हैं, किसमें? एरिड Soil में। एरिड Soil में ह्यूमस नहीं है और एक मिनट, एरिड Soil में ह्यूमस नहीं है और मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं है, ये याद रहेगा। ठीक, arid soil lacks humus and moisture. अब देखो फॉरेस्ट Soil होती है आपकी हिली और माउंटेनियस एरियाज में मिलती है। The Soil इसका भी लोमी होता है, लोमी मतलब क्या? Sandy plus clay.
and silty in valley sides. In the snow covered areas of Himalaya these soil experience denudation and are acidic with low humus content. ठीक है, डेन्यूडेशन मतलब एक तरीके से खत्म होना, मतलब इरोजन होना। These soil experience denudation and are acidic with low humus content. Humus इसमें भी नहीं होता। ये Soil फर्टाइल होती है रिवर के किनारे या जहाँ एलुवियल फैंस हैं। एलुवियल फैन आप समझते हो, एलुवियल फैन अभी टेंथ का टॉपिक नहीं है, ठीक है। एलुवियल फैन मतलब इस तरीके से Soil का डिस्ट्रीब्यूशन होता है, तो उसे हम बोलते हैं एलुवियल फैन, ठीक है। तो ये जो Soil है हमारी हिली और माउंटेन जोन में पाई जाती है। The Soil texture ऐसा क्या होता है, लोमी होता है and silty in valley sides. ठीक, समझ में आ गया ये। अब देखो आगे चलते हैं और देखते हैं, अब हमें क्या देखना है, Soil erosion and Soil conservation, ये हमें देखना है अभी इसमें। और तो कुछ देखना नहीं है, और तो हमने कंप्लीट कर ली अपनी सारी सॉइल्स। सॉइल्स में कोई दिक्कत तो नहीं है। अगर हम थोड़ा सा एक बार और देख लें तो एरिड Soil आपको कोई डाउट तो नहीं आएगा। बेसिकली एरिड मतलब सूखी, जो डेजर्ट वगैरह में पाई जाती है ना, और रेड टू ब्राउन कलर में मूव करती है और सलाइन होती है ये बहुत, ये हमें याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है basically arid Soil are the soils of desert, basically desert की होती है ये, और इसमें जो होता है ऐसा कलर रेड टू ब्राउन तक मूव करता है और सेलाइन बहुत होती है, ठीक है। अब आगे देखो कि यहाँ पे ह्यूमस भी इसमें नहीं होता। कंकड़, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि the lower horizon of the Soil are occupied by kankar. इसमें कंकड़ बहुत बड़े-बड़े होते हैं, कंकड़ लेयर इसमें नीचे की तरफ बनते हैं और उससे क्या होगा, पानी का इनफिल्ट्रेशन नहीं हो पाता है। और इसके बाद आगे बढ़ते हैं और हमने क्या देख लिया, फॉरेस्ट Soil कंप्लीट देख ली। फॉरेस्ट Soil का हमें यही याद रखना है कि फॉरेस्ट Soil आपकी कहाँ मिलती है, माउंटेनियस एरियाज में मिलती है। फॉरेस्ट Soil कहाँ मिलती है आपकी, माउंटेन और हिली रीजन में मिलती है, ठीक। अब देखो Soil इरोजन क्या होता है, तो Soil इरोजन में हम सीधे सीधे क्या पढ़ेंगे, Soil की जो अपर लेयर उड़ जाती है, अपर लेयर उसकी फर्टाइल लेयर खत्म होती जाती है ना किसी भी वजह से, चाहे वो डिफॉरेस्टेशन की वजह से हो, ओवर ग्रेजिंग की वजह से हो, कंस्ट्रक्शन की वजह से हो, माइनिंग की वजह से हो, किसी भी वजह से, चाहे वो आपका विंड, वाटर, ग्लेशियर उसको हटा रहे हो ऊपर की लेयर को, removal of the upper layer of the Soil is called as the Soil erosion. या हम कह सकते हैं denudation of the Soil cover and subsequent washing down is described as the Soil erosion. तो वो आपका Soil इरोजन है, मतलब अपर लेयर उसकी रिमूव हो गई किसी वजह से, डिफॉरेस्टेशन है, ओवर ग्रेजिंग है, कंस्ट्रक्शन है, माइनिंग है, चाहे विंड इरोजन कर रही है, वाटर इरोजन कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, ठीक है, या फार्मिंग मेथड से वो खत्म हो रही है, तो उन सब हम क्या बोलते हैं, Soil erosion. The running water जैसे आया, cut through the clay soil, make deep channels, ठीक है, वो Soil आपकी बह गई। The land become unfit for cultivation and it is known as bed land, ठीक है। When water flows as a sheet over large areas down a slope and the top soil is washed away, top soil आपकी चली गई और इसी को हम क्या बोलते हैं, शीट इरोजन। टॉप Soil आपकी चली गई, it is known as the sheet erosion. Wind blow loose soil off flat और sloping land is known as wind erosion. जैसे कि आप विंड, अ, Soil को उड़ा के ले गई कहीं पे, पानी Soil को हटा के ले गया, कोई भी एक्टिविटी है, डिफॉरेस्टेशन हो गया, ओवर ग्रेजिंग हो गई, कंस्ट्रक्शन है, माइनिंग है, इन वजह से हमारा क्या होता है, Soil इरोजन होता है, Soil इरोड करती है। अब देखो अगर हम यहाँ पे कंजर्वेशन मेथड्स हैं, ये मैंने इसकी हेडिंग डालना भूल गया हूँ, these are the conservation methods कि हम Soil को कंजर्व कैसे करेंगे। तो Soil कंजर्व करने के लिए सबसे पहला पॉइंट हम देख रहे हैं कॉन्टूर प्लोइंग। कॉन्टूर प्लोइंग या फिर टेरेस कल्टीवेशन। टेरेस कल्टीवेशन आप यहाँ देख रहे हो, कॉन्टूर प्लोइंग भी इसी तरीके से होता है, सेम एज टेरेस कल्टीवेशन, कि ये सीढ़ीदार खेत बना देते हैं पहाड़ों में, ठीक है, कि पानी यहाँ से आएगा फिर यहाँ रुकेगा, फिर यहाँ आएगा फिर यहाँ रुकेगा, इस तरीके से वो Soil को इरोड नहीं कर पाता। इसी को हम क्या बोलते हैं, सीढ़ीदार खेत या टेरेस कल्टीवेशन। और कॉन्टूर प्लोइंग गोल शेप में होता है इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से कॉन्टूर प्लोइंग होती है या टेरेस कल्टीवेशन होती है। देखो टेरेस कल्टीवेशन सेकंड पॉइंट है। This type of agriculture practice in the western and the central Himalaya, इसे बोलते हैं सीढ़ीदार खेती, ठीक है। Ploughing along the contour line decelerate the flow of water down the slope, इसी को क्या बोलते हैं, कॉन्टूर प्लोइंग। लगभग सेम होते हैं, ज्यादा कोई फर्क नहीं होता। Third one is strip cropping. Strip cropping क्या होता है, when a large field is divided into strips, एक स्ट्रिप ऑफ ग्रास बीच में रोक देते हैं बिटवीन द क्रॉप्स। जैसे ये हमने यहाँ पे, ये हमने यहाँ क्या लगा दी, ग्रास लगा दी, एक क्रॉप इधर लगा दी है और एक क्रॉप आपकी इधर लगा दी है, ठीक है। ये तो इससे क्या होता है कि अब आपकी जो विंड होगी ना वो इतनी जगह को इरोड नहीं कर पाएगी जहां पे आपकी क्या है, ये हरी हरी घास है, इतनी जगह बच जाएगी, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं क्या, स्ट्रिप क्रॉपिंग। आप इसमें क्रॉप रोटेशन कर सकते हो, बहुत सारे मेथड्स हैं, आप मल्टीपल क्रॉपिंग लिख सकते हो, क्रॉप रोटेशन लिख सकते हो, इंटर क्रॉपिंग लिख सकते हो, और आप टेरेस कल्टीवेशन है, मल्चिंग लिख सकते हो। मल्चिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मल्चिंग में क्या करते हैं हम कि भैया एक, अ, स्ट्रॉ की लेयर जैसे Soil के ऊपर बिछाते हैं, जैसे कि Soil इरोड ना कर पाए, उसकी ह्यूमिडिटी बनी रहे। और एक लास्ट वन आता है फोर्थ पॉइंट का, बिल्कुल लास्ट शब्द पढ़ेंगे, shelter belt. Shelter belt basically coastal areas में होता है, मोस्टली कोस्टल एरियाज में होता है, जहाँ पे हवा बहुत तेज चलती है, कहीं पे भी जहाँ पे हवा बहुत तेज चलेगी वहाँ शेल्टर बेल्ट लगे होंगे। शेल्टर बेल्ट मतलब क्या है, पेड़ों को एक लाइन में लगा देते हैं, जिससे कि जब हवा आए तो विंड को, ओ सॉरी, Soil को इरोड ना कर पाए। दैट इज आपकी क्या, शेल्टर बेल्ट। तो आप कई सारे मेथड्स लिख सकते हो इसमें Soil कंजर्वेशन में। तो आपके देखो मेथड्स क्या क्या होगा, कॉन्टूर प्लोइंग लिख सकते हो आप, टेरेस कल्टीवेशन लिख सकते हो, स्ट्रिप क्रॉपिंग लिख सकते हो, आप यहाँ पे अगर देखोगे तो आप शेल्टर बेल्ट लिख सकते हो, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है शेल्टर बेल्ट का, ठीक है, आप शेल्टर बेल्ट लिख सकते हो, प्लस आप मल्चिंग लिख सकते हो, क्रॉप रोटेशन लिख सकते हो, मल्टीपल क्रॉपिंग लिख सकते हो, इंटर क्रॉपिंग लिख सकते हो, आप कई बहुत सारे मेथड्स लिख सकते हो, ठीक। तो आई होप लेक्चर आपको पसंद आया होगा। Do like, share and subscribe the channel. Thank you very much.